राधे राधे व्यूअर्स तो चलिए आज हम सीख लेते हैं कि जो हमारी लाइनिंग वाली जो ये magji होती है, यानी कि लहरिया का जो बेस होता है, उसकी magji किस टाइप से निकाली जाती है, बहुत ही सिंपल तरीके से। तो ये देखिए, सबसे पहले क्या होता है कि अगर हमारी magji की cutting गलत हो जाती है तो यानी कि हमारा पूरा जो suit है वो बेकार हो जाता है और वो पहनने के लायक भी नहीं बचता है। तो वो गलती आपसे ना हो, इसके लिए हम ये वीडियो लेकर के आए हैं। तो अगर आपको भी नहीं पता है कैसे किया जाता है इस magji को तो चलिए देख लेते हैं। सबसे पहले यहाँ पर हम लगा देंगे टाका। टाका लगाने का सिर्फ और सिर्फ यही मकसद है एक, ये देखिए उल्टी साइड में हम सिलाई करेंगे कपड़े को पूरे को पकड़ के, ये पूरे बेस की magji है जो कि कपड़ा बड़ा ही आपको दिख रहा होगा। तो इसके बीच में हम सिलाई लगा देंगे और सिलाई लगाने के बाद में ये देखिए इस टाइप से हम इसको कपड़े को रखेंगे। जो सिलाई है वो कपड़े के हमेशा बीच में आती है, ये देखिए। तो जब ऐसे करके रखेंगे तो हमेशा ध्यान दे, एक जो साइड है वहाँ पे तो ये खड़ी लाइनें आएंगी, जो लहरिए की जो लाइनिंग है वो खड़ी आएंगी और दूसरी साइड में सीधी आएंगी। तो सीधी की साइड कभी भी cutting नहीं करनी है, हमें जो खड़ी वाली साइड है उसी साइड में ही cutting करनी है, दूसरी साइड में बिल्कुल भी नहीं करनी है, ये हमें ध्यान रखना है। और ये देखिए अभी हम इसकी कितनी लंबाई लेनी है, कितनी चौड़ाई लेनी है सॉरी magji की, वो भी हम देख लेते हैं। लहंगे की आपको magji अगर निकालनी है तो साढ़े पाँच इंच यानी कि फाइव एंड हाफ इंच magji आप चौड़ाई में रख लें तो वो एकदम परफेक्ट बनेगी। आप मोड़ की सिलाई कर रहे हैं तो उसमें एकदम वो परफेक्ट बनेगी कि हमारा मुड़ भी जाएगा वो कपड़ा और एकदम अच्छी बनेगी, यानी कि साढ़े पाँच इंच आप रख सकते हैं लहंगे के लिए। और कुर्ती और कांचली के जब हम लेकर के आएंगे उसके आगे देखिए आप आगे हम बताने वाले हैं उसके लिए कितना रखना होगा। और ये देखिए इसको हम निशान लगाने के बाद में मिला लेंगे और मिलाने के बाद में cutting करेंगे। तो कहने का मतलब ये है जैसे कपड़े को हम बिछाएंगे तो उस समय पूरा पूरा ध्यान रखेंगे कि जो खड़ी लाइनें हैं लहरिए की सिर्फ उसी साइड में हमें cutting करना है ताकि हमारा suit ख़राब ना हो, बेकार ना हो। और ये देखिए ये हमारी magji हमने साढ़े पाँच इंच की cut कर ली है। cut करने के बाद में बीच वाला ज्वाइंट हमने cutting कर लिया है और सिर्फ दो बार की cutting करेंगे हम पूरे कपड़े की और हमारे लहंगे की जो magji है वो परफेक्ट बन करके रेडी हो जाएगी। ये देखिए खड़ी हमारी पूरी लाइनें हैं, यही हमें चाहिए लहरिए में। ये हमेशा ध्यान रखें, कई बार होता है कि कई फाड़ करके बोलते हैं कि फाड़ के बना लो magji सही बनेगी, नहीं वो नहीं होती है सही, क्योंकि magji का तो रूल यही है कि वो उरेप वाली चाहिए पट्टी हमें, यानी कि जो हम पकड़ करके खींचे तो वो कपड़ा बढ़ना चाहिए, तभी हमारी परफेक्ट बनती है। तो ये देखिए दूसरी cutting के लिए हमें निशान लगाने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि हमारे पास ऑलरेडी है निशान लगाई हुई, उसी को हम इसके ऊपर रखेंगे और cutting कर लेंगे। तो बहुत ही आसानी से ये हमारी एकदम परफेक्ट वाली cutting हो जाती है। ये देखिए पूरे लहंगे की cutting हो चुकी है, यानी कि दो पार्ट हमने किए और ये पूरा लहंगा हमारा कंप्लीट हो जाएगा इससे। उसके बाद में हम लेंगे ऊपर वाले के लिए, यानी कि कुर्ती और कांचली के लिए। तो ये देखिए कपड़ा कॉटन का है, बिल्कुल भी हिल नहीं रहा है। इसको हम थोड़ा सा और छोटा कर लेंगे तो इससे हमें हेल्प क्या होगी कि हम जो cutting कर रहे हैं तो वो फटाफट से हो जाएगी। और ये देखिए इसको हमने कपड़े को इस टाइप से बिछा लिया है, एक बार और फोल्ड कर लिया है और उसके बाद में इस पर निशान लगाएंगे हम टू एंड हाफ इंच का। उसमें फाइव एंड हाफ इंच का था, इसमें टू एंड हाफ इंच का लगा रहे हैं। और ये देखिए मुड़ने के बाद में ये हाफ इंच हमारा चल जाएगा, मार्जिन में चला जाएगा और ये बाकी का हमारा हमें मिल जाएगा। कहने का मतलब ये है कि एकदम परफेक्ट वाली magji हमारी निकल के तैयार होगी। तो ये देखिए ढाई इंच का हम यहाँ पे निशान लगाएंगे और सिर्फ एक बार निशान लगाएंगे, उसके बाद में इसी पट्टी को रखते हुए दूसरा दूसरे में यानी कि पूरे कपड़े में हम cutting कर लेंगे। और ये है हमारा बिल्कुल फिक्स मार्जिन। तो जो भी कपड़ा हो आपका, ये कहने का मतलब ये सिर्फ लहरिए में नहीं, दूसरा भी अगर कपड़ा ले रहे हैं तो इसी हिसाब से आप नाप रख सकते हैं कि ये जो नाप है बिल्कुल परफेक्ट बन करके तैयार होगा। और हाँ गाइज, अगर आपका कोई भी राजपूती बेस या पोशाक से रिलेटेड सवाल है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। मैं पूरी कोशिश करूँगी जल्दी से जल्दी आपके सवाल का जवाब देने देने की। और बहुत सारी वीडियोज़ देखने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और बेल आइकन को प्रेस कर सकते हैं ताकि जो भी हम वीडियो डालें तो उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। और अगर आपको कुछ समझ में नहीं आया तो आप मुझे पूछ सकते हैं। Thank you for watching.